Hello friends, welcome to Success Mantra. मैं हूं मोनिका गुली और आपके लिए हरियाणा का नेक्स्ट क्विज लेकर आई हूं, जो आपके मिक्स क्वेश्चंस का मिनी क्विज है। और ये पहले ही आपको बता देती हूँ, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस है, क्लर्क में पूछे गए थे ये क्वेश्चंस, वहाँ से मैंने उठाए हैं, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हर एक क्वेश्चन, ध्यान से कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पाँच सेकंड का टाइम मिलेगा हमेशा की तरह सभी को, उतने में नीचे अपने लाइव आंसर्स देने हैं। How many types of printers are there based on their printing techniques. अब इसके लिए आपको काफ़ी टाइम मिल चुका है। प्रिंटर कितने प्रकार के होते हैं ये पूछा हुआ है, तो दो टाइप के होते हैं प्रिंटर। ओके, दो टाइप के होते हैं, इम्पैक्ट प्रिंटर और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। लिख देती हूँ मैं, याद कर लेना इनको। नेक्स्ट है सी आर टी मॉनिटर में सी आर टी का पूर्ण रूप क्या है, यानी कि सी आर टी की फुल फॉर्म पूछी है, बताइए क्या है। ऑप्शन है cathode ray test, B collective rays tube, C cathode ray tube, D combined ring tube. तो फाइव सेकेंड्स का टाइम कंप्लीट होता है। क्या होगा इसका answer? Cathode ray tube. Okay, option C is correct. इसमें इलेक्ट्रॉन गन यूज़ की जाती है जिसकी वजह से रोशनी होती है। ओके, इसकी अच्छे से एक पूरी प्रोसीजर होती है, तभी अच्छे से समझ आएगा। वैसे आप बस फुल फॉर्म याद कर लीजिए फिलहाल, साइंस के स्टूडेंट्स को तो पता भी होगा। Next, where will you find fraction in M S Word. अब ये कंप्यूटर का क्वेश्चन है, ये भी प्रीवियस ईयर का ही है, पेपर में पूछा गया था। तो बताइए एम एस वर्ड में भिन्न कहाँ मिलेगा इनमें से, तो क्या होगा इसका आंसर दीजिए। Option B is correct. Okay, equation tool, equation tool में फ्रैक्शन मिलती है। चलिए नेक्स्ट है, भारत में राज्य के विधायिका को कितने भागों में विभाजित किया गया है? आप बताइए कितने भागों में विभाजित किया गया है राज्य की विधायिका को। अब काफी इजी है ये, क्या होगा इसका आंसर? दो। ओके, दो, दो भागों में विभाजित किया गया है। भारतीय संविधान के भाग छह के अनुच्छेद में इस बारे में दिया हुआ है, याद रखिएगा, पूछा जा सकता है किस भाग में दिया गया है, तो भाग छह में दिया गया है। अभी आपको पता होगा सारे राज्यों में द्विसदनीय व्यवस्था नहीं है, कुछ राज्यों में एक सदनीय व्यवस्था है, कुछ राज्यों में द्विसदनीय है। द्विसदनीय आपको पता ही होगा, विधानसभा और विधान परिषद के बारे में बात कर रहे हैं यहाँ पर। ओके, चलिए नेक्स्ट है, निम्न में से राजस्थान की कौन सी खदान तांबे की उत्पादक है? तो बताइए तांबे की उत्पादक कौन सी है। इंग्लिश वाले स्टूडेंट्स के लिए भी बता देती हूँ। Which of the following mines in Rajasthan is a producer of copper. तो इसका आंसर क्या होगा? खेतड़ी। ओके, खेतड़ी जो भारत के राजस्थान के झुंझुनू नामक नगर में स्थित है और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, काफ़ी पेपर में कई बार पूछा गया है ये क्वेश्चन। तांबा इससे प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट, नया राज्य हरियाणा बनाने के लिए शाह आयोग की स्थापना कब की गई थी? अब इनमें से बताइए कब की गई थी।
स्थापना? तो क्या होगा इसका answer? Option D is correct. तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को पंजाब के जो पंजाब राज्य था, आपको पता है उसी में हरियाणा मिक्स था, तो हरियाणा को अलग करने के लिए शाह आयोग की स्थापना की गई थी तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को। और पेपर में क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि जो आयोग था उसने अपनी रिपोर्ट कब प्रस्तुत की, तो रिपोर्ट कब प्रस्तुत की? इकतीस मई उन्नीस सौ छियासठ को। ठीक है, आपको दोनों ही डेट याद रखनी है, बना कब और रिपोर्ट कब प्रस्तुत की। चलिए नेक्स्ट, टूटा हुआ आदमी उपन्यास के रचयिता कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपको पता है एक राइटर तो पूछा ही जाता है पेपर में, दो बेशक पूछ लिए जाएं। तो बताइए किसने लिखा है ये टूटा हुआ आदमी? Option A is correct, Mohan Chopra. Mohan Chopra ने ये उपन्यास लिखा है टूटा हुआ आदमी। चलिए नेक्स्ट है, हरियाणा उर्दू अकादमी की स्थापना निम्न में से किस सन में की गई थी? In which of the following years was the Haryana Urdu Academy established? भाई जो इंग्लिश में स्टूडेंट्स क्वेश्चन सुनना पसंद करते हैं उनके लिए भी मैं बता रही हूँ साथ साथ। तो फिलहाल इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी इज करेक्ट, बाईस दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी को हरियाणा में उर्दू अकादमी की स्थापना की गई थी। इसका मुख्य उद्देश्य है उर्दू भाषा का प्रचार प्रसार करना और जो साहित्यकार हैं उनको वित्तीय सहायता प्रदान करना, साथ ही सम्मेलन वगैरह भी आयोजित करने के साथ साथ पुरस्कार देना। नेक्स्ट, जो थोड़ी बहुत डिटेल में बताती हूँ सुन लिया कीजिए, पेपर में पूछी जा सकती है इसीलिए बताती हूँ। किस भाषा को हरियाणा की सबसे पुरानी भाषा माना जाता है? अब बताइए इनमें से सबसे पुरानी भाषा हरियाणा की कौन सी मानी जाती है? Option A is correct, Khari Boli. Okay, खड़ी बोली ही हिंदी का वो रूप है जिसमें संस्कृत शब्दों की बहुलता है और इसी से वर्तमान में हिंदी भाषा की सृष्टि हुई है। चलिए नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी नदी उत्तरी हरियाणा में बहती है? अब बताइए इनमें से कौन सी नदी उत्तरी हरियाणा में बहती है? सोच समझ के आंसर दीजिएगा। Option C is correct, Ghaggar Hakra नदी। ओके, अब चलिए नदियों के बारे में थोड़ी डिटेल बता देती हूँ आपको मैं। देखिए घग्गर हकरा नदी आ गई, उत्तरी में बहती है। अब देखिए पूर्वी सीमा में कौन सी नदी बहती है? यमुना नदी बहती है। ठीक है, पूर्वी सीमा में कौन सी नदी बहती है? यमुना नदी बहती है। अब उत्तरी हरियाणा में कौन सी नदी बहती है? घग्गर हकरा एक तो मैंने आपको बताई दी, एक चेटांग, एक टांगरी, कौशल्या, मारकंडा, सरस्वती और सोम, ये सारी की सारी उत्तरी हरियाणा में बहती है। ओके, उत्तरी हरियाणा की याद होगी। अब देखिए दक्षिण हरियाणा की देख लेते हैं। दक्षिण हरियाणा में कौन सी नदी बहती है? साहिबी, दोहान, कृष्णावती और इंदौरी। ओके, ये सारी की सारी नदियां कहाँ बहती है? दक्षिणी हरियाणा में बहती है।
ठीक है, सारी पता होनी चाहिए कौन सी किस डायरेक्शन में है। दी गई नदियों में से कौन सी नदी घग्गर नदी की सहायक नदी है? अब बताइए घग्गर नदी की सहायक नदी इनमें से कौन सी है? क्या होगा इसका आंसर? ऑप्शन है B is correct, Kaushalya. Okay, Kaushalya नदी है जो घग्गर नदी की सहायक नदी है। और कौशल्या बांध ना जो हरियाणा राज्य के एक पिंजौर नाम का कस्बा है ना जो, वहां पर है, ये बनाया गया है। और ये घग्गर नदी की जो सहायक नदी है ना कौशल्या, उसी पर बना हुआ है ये जो नदी, घग्गर नदी की सहायक नदी है कौशल्या। तो पूछ सकते हैं पेपर में जो कौशल्या बांध है वो कहाँ है। चलिए नेक्स्ट, निम्न में से किस वर्ष में हरियाणा सहकारी समिति अधिनियम पारित किया गया था? अब बताइए किस वर्ष ये अधिनियम पारित हुआ था? तो ऑप्शन ए इज करेक्ट, 1984 में सहकारी समिति अधिनियम पारित किया गया था। चलिए नेक्स्ट, आपको पता है ये लोगों का संघ है जिसमें सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक के लिए स्वेच्छापूर्वक सहयोग किया जाता है। नेक्स्ट, कौन सा हरियाणा का एक नृत्य है जिसकी उत्पत्ति महाभारत के समय हुई थी? अब इनमें से बताइए कौन से नृत्य की उत्पत्ति हुई थी महाभारत के समय में? Option D is correct, Dhamal. Dhamal नृत्य की उत्पत्ति महाभारत के समय हुई थी। और एक चीज़ और याद रखिएगा, ये नृत्य सिर्फ पुरुषों द्वारा किया जाता है। ओके, और ये जब किया जाता है जब फसल तैयार होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन्थ, हरियाणा में किस प्रकार की कला बहुत प्रसिद्ध है? इनमें से बताइए। वैसे तो लहरिया, गोटा, फुलकारी, कढ़ाई सारी ही ये कलाएं प्रसिद्ध हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध कौन सी है इनमें से? फुलकारी। फुलकारी हरियाणा के शॉल को भी कहा जाता है, फुलकारी के रूप में जाना जाता है। और ये जो कढ़ाई है ना, ये दुनिया भर में प्रसिद्ध है हरियाणा की। नेक्स्ट है, गमन शब्द का विपरीतार्थक बनाने के लिए आप किस उपसर्ग का प्रयोग करेंगे? अब सबको पता होगा उपसर्ग कहाँ यूज होता है, आगे की तरफ, शब्द के आगे लगकर शब्द का मीनिंग चेंज कर देता है। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी इज करेक्ट, आ। ओके, आगमन। आगमन क्या होता है? जाना। और आगमन क्या होता है? आना। तो हो गया ना इसका उल्टा विपरीतार्थक शब्द। नेक्स्ट है, हितोपदेश में कौन सी संधि है? अब बताइए हितोपदेश में कौन सी संधि है? दीर्घ संधि, आयादि संधि, वृद्धि संधि या गुण संधि? दीजिए आंसर, बस पाँच सेकंड का टाइम है सभी के पास, सोच समझ के आंसर दीजिएगा।
तो क्या होगा इसका आंसर है? ऑप्शन डी इज करेक्ट, गुण संधि। अब देखिए गुण संधि क्यों है, इसमें रीजन क्या है? मैंने आपको बताया था जब भी कहीं ए या ओ की मात्रा आ जाए तो वहाँ गुण संधि होती है। ओके, ये ट्रिक है याद करने की। नेक्स्ट है, प्राण प्रिय में कौन सा समास है? ऑप्शन ए द्वंद्व, बी बहुव्रीहि, सी द्विगु, डी कर्मधारय। दीजिए आंसर। पाँच सेकंड का टाइम कंप्लीट होता है। क्या होगा इसका आंसर? कर्मधारय। अब देखिए कर्मधारय समास है, कैसे है? कर्मधारय समास कौन सा होता है? जब किसी पद में विशेषण विशेष्य का संबंध हो, यानी कि वो उसकी कोई विशेषता बताता हो। जैसे कि प्राण प्रिय का मतलब क्या है? प्राणों के समान प्रिय, विशेषता बता रहा है ना कि वो प्राणों के समान प्रिय है। ठीक है, इसका डेफिनेशन भी यही है, विशेषण विशेष्य का संबंध हो, डेफिनेशन भी याद रखिएगा। तो प्राणों के समान जो प्रिय है, विशेषता बता दी, तो एक कौन सा हो गया? कर्मधारय समास हो गया। जब भी कभी कोई किसी चीज़ की विशेषता बताता हुआ मिल जाए तो वहाँ हमेशा कर्मधारय समास होता है। Next, synonym of doleful. Option A mournful, B sober, C regretful, D cheerful. दीजिए answer, only five seconds you have. तो क्या होगा इसका answer? Time up, five seconds complete. Mournful. आप देखिए डोलफुल क्या होता है? दुखी होता है, और मोर्नफुल भी क्या होता है? दुखी ही होता है। तो डोलफुल का सिनोनिम क्या हो गया? मोर्नफुल हो गया। चलिए बाकी के ऑप्शंस देख लेते हैं। सोबर, सोबर क्या होता है? शांत, सौम्य। नेक्स्ट है रिग्रेटफुल, तो पछतावा करता हुआ, रिग्रेटफुल पछतावा करता हुआ, रिग्रेट को बोलते हैं पछतावा। और चीयरफुल क्या होता है? खुश, उत्साहित, उसे बोलते हैं cheerful. Next, antonym of ebullient. Option A mobile, option B unenthusiastic, C rapid, D dubious. दीजिए आंसर सभी स्टूडेंट्स। वेरी गुड। वैसे ये मैं पहले पूछ चुकी हूँ, देखती हूँ कौन कौन ठीक आंसर देता है। एबुलियंट ये रिपीट हो रहा है, याद होना चाहिए सभी को। अगर भूल जाते हो तो एक बार वीडियो को डबल स्पीड में करके पुराने क्विज रिवाइज कर लिया करो। कुछ भी कर रहे हो सिर्फ सुन लो, देखो ना तो डबल स्पीड में करो, कान में लीड लगाओ और साइड में रख लो, बस सुन लो। तो चलिए टाइम अप होता है फिलहाल। इसका आंसर क्या होगा? Option B is correct, unenthusiastic. अब देखिए एबुलियंट क्या होता है? जोशीला, खोलता हुआ। और अनएंथुसियास्टिक क्या होता है? उत्साहहीन। तो ये इसका उल्टा हो गया, जोश का उल्टा क्या हो गया? उत्साहित इंसान का उल्टा क्या? उत्साहहीन हो गया। ओके, तो एबुलियंट का एंटोनिम क्या हो गया? अनएंथुसियास्टिक। चलिए बाकी के ऑप्शंस देख लेते हैं। मोबाइल, चलने योग्य, नेक्स्ट है रैपिड। रैपिड क्या होता है? तेज या तीव्र को बोल देते हैं रैपिड, ये सबको पता होगा। ड्यूबियस, ड्यूबियस क्या होता है? संदेहपूर्ण, यानी कि शक के घेरे में। आई होप सबको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट है idiom. After independence Indian agriculture rose like a phoenix due to the green revolution. अब आपको लाइक ए फिनिक्स का ईडियम बताना है। Option A with a new life, B with a start, C with royal gait, D with vengeance. दीजिए आंसर, पाँच सेकंड का टाइम है सभी के पास। रात को डेली साढ़े नौ बजे क्विज होता है लाइव, तो डेली रात को साढ़े नौ बजे लाइव आ जाया कीजिए, नोटिफिकेशन आए या ना आए। ओके, तो टाइम अप होता है। फिलहाल इसका आंसर क्या होगा? विद ए न्यू लाइफ, यानी कि option A is correct. Like a phoenix का आइडियम क्या हो गया? With a new life. चलिए बाकी के ऑप्शंस देख लेते हैं। विद ए स्टार्ट, शुरुआत के साथ, विद रॉयल गेट यानी कि शाही चाल के साथ। ओके, रॉयल का मतलब पता ही है ना आपको, शाही होता है। विद वेंजियंस, वेंजियंस क्या होता है? प्रतिशोध, तो प्रतिशोध के साथ। नेक्स्ट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ये वो क्वेश्चन है जो कल मैंने आपसे पूछा था, जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना था। One who secretly listens to the talk of others, तो इसका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन क्या होगा? इवास ड्रॉपर, यानी कि जो छिप कर दूसरों की बातें सुनता हो उसे क्या बोलते हैं? इवास ड्रॉपर। अब देखिए बाकी के जो ऑप्शंस हैं वो कैब है वो अभी मैंने क्लियर कर रखी है, आप वीडियो को पॉज करके अच्छे से पढ़ लेना और चेक कर लेना इसको। चलिए अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन वो है जो आज का प्रश्न आपके लिए है, इसका आंसर सभी स्टूडेंट्स को नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। One word substitution, something that can be heard. अब सभी स्टूडेंट्स इसका आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में देके जाएंगे। अब चलिए जल्दी से सभी स्टूडेंट्स एक तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और डेली रात को साढ़े नौ बजे क्विज होता है, तो चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबा लेना नोटिफिकेशन के लिए। तो जितना हो सके वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें, और जहाँ आपके पुराने फ्रेंड्स हैं वो जहाँ भी मिलते हैं आप उनको ज़रूर इन्फॉर्म कीजिएगा कि क्विज़ फिर से स्टार्ट हो गया है, क्योंकि नोटिफिकेशन नहीं जा रही है कुछ स्टूडेंट्स के नंबर पे, फ़ोन पे, तो आप उनको इन्फॉर्म कर सकते हैं। Okay, bye bye, thank you, like share and subscribe. और हाँ, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता के जाइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी, कोई सुझाव हो तो वो भी दे सकते हैं। और किसी को प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करने हो तो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे, देख लीजिएगा। Okay, bye bye, thank you and.